गर्मिक दिनाmosश्राइज करते हैं लोगों को तरह तरह की स्वासफमपन्दी समस्याइविषए ऐसे में अगर आप प्रत्य दिन एक्सेसाइज करते हैं या जिम जाते हैं तो गर्मिकी मौसममें आपको साथान रहने की जरूरत है एक्सिसाइज करने के दोरान शरीर का तापमान बढ़ जाता है इससे गर्मी के मौसम में एक्सिसाइज करना मुश्किल हो जाता है अगर आप इस दोरान कुछ साफधानी नहीं बरतते हैं तो आप बिमार हो सकते हैं इसलिए हम आपको बताने जा रहे हैं गर्मी के मौसम में exercising करने के दोरान किस तरह की साफधानी बरतनी चाहिए सुबह जल्दी उठकर करें exercise गर्मी के मौसम में सुबह की तापमान काफी गर्म हो जाती है इसलिए इन दिनों सुबह जल्दी उठकर exercise करें ऐसा करना आपके लिए फाइदे मंद होगा अगर आप जल्दी उठकर exercise करते हैं तो आप दिन के जरूरी कामों को भी अच्छी तरह से निपटा सकते हैं जादा पानी पिए व्यायाम करने के दोरान पर्यात मात्रा में पानी पिए क्योंकि गर्मी में exercise करने के दोरान शरीर से काफी पसीना निकलता है इसलिए सुबह के वक्त उठते ही सबसे पहले दो गलास गुनगुना पानी पिए इसके बाद exercise करने के लिए तैयार हो जाए exercise करने के दोरान जब भी आपको प्यास लगे पानी जरूर पिए क्योंकि शरीर में पानी की कमी होने से आप dehydration के भी सिकार हो सकते हैं अधिकांज लोग exercise करने के दोरान energy drinks का इस्तिमाल करते हैं लेकिन exercise के दोरान आपको energy drinks का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए इन energy drinks में काफी मात्रा में glucose होता है जो शरीर में जाकर तुरंट energy में बदल जाता है ऐसे में अगर आप वजन घटाने या बॉड़ी को शेप में लाने के लिए exercise कर रहे हैं तो आपके शरीर में जमा fat की जगह शरीर energy drink से मिली उज्जा का इस्तिमाल करने लगता है और आपको exercise का पूरा फाइदा नहीं मिलता तुरंट ना नहाए गर्मी में कई लोग exercise करने के तुरंट बाद नहा लेते हैं exercise के दौरान पसीना आना लाजमी है लेकिन जादा मेहनत करने के बाद आपको थोड़ा आराम करने की भी जरूरत होती है ताकि शरीड का तापमान कम हो जाए exercise करने के एक घंटे बाद लोगों को नहाना चाहिए तुरंट नहाने से आपको कुछ भी हो सकता है